market shastra के लास्ट सेशन में हमने देखा था कि कोई भी शेयर जो है फ्लक्चुएट क्यों होता है, यानी कि कोई भी शेयर का प्राइस ऊपर या नीचे किस वजह से होता है, उसके पीछे क्या क्या रीजंस होते हैं। और आज के टॉपिक पर आए, बट उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि दो तीन वीडियोस के बाद ना हम टेक्निकल एनालिसिस को सीखने वाले हैं काफ़ी डिटेल में, और इसके लिए ना मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ और I hope कि आप लोगों को भी काफ़ी मज़ा आने वाला है। और आज की वीडियो में हम देखते हैं कि हम किसी भी शेयर में कोई भी शेयर किसी भी ब्रोकर को यूज़ करके जो है हम ट्रांजैक्शन कैसे कर सकते हैं, यानी कि हम किसी भी शेयर में बाइंग या सेलिंग किस टाइप से कर सकते हैं। आज हम उसका पूरा लाइव डेमो देखने वाले हैं। अब let us assume कि हम सन फार्मा के 20 शेयर्स को परचेज करना चाहते हैं, लेकिन इससे रिगार्डिंग अब काफ़ी सारे क्वेश्चंस रेज होते हैं कि ये कैसे होगा, शेयर बाय करने का क्या प्रोसीजर है और शेयर बाय करने के बाद आगे क्या होगा। अगर आपके भी दिमाग में ये क्वेश्चंस उठ रहे हैं ना, अगर इनसे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है तो जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए ही है। तो चलिए फिर अब चलते हैं इन सब के, इन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स पर। बट फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मोस्ट welcome. मेरा नाम है तुषार राजा और स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Fintech Gurukul पर। और हम इस सीरीज में सीख रहे हैं कि stock market में हम एक एक चीज़ जो है बेसिक से लेकर हमने स्टार्टिंग देखी थी कि हमारे को इन्वेस्टमेंट क्यों करनी चाहिए, फिर कौन कौन से एसेट्स होते हैं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स क्या होते हैं, आईपीओ क्या होता है, ये सब चीज़ों के बारे में सीखते सीखते अब हम यहाँ पर आए हैं कि share market में शेयर ऊपर नीचे क्यों होता है, ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा था। और आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि शेयर को हम परचेज या सेल जो है कैसे कर सकते हैं। सो, अगर आपको अभी तक किसी भी टॉपिक में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप इस सीरीज़ को स्टार्टिंग से देख सकते हैं। अदरवाइज अगर आप प्रैक्टिकल चीज़ों पर सीधा आना चाहते हैं तो इस वीडियो से जो है आप प्रैक्टिकल साइड पर प्रैक्टिकल तरीके से stock market में किस टाइप से काम किया जा सकता है इसके बारे में आज से हम सीखने वाले हैं। लकीली आजकल का जो सिस्टम है ना वो काफ़ी फेयरली और वेल इंटीग्रेटेड है। तो आजकल हमारे को क्या करना है, हमारे को सिर्फ अपने ब्रोकर की साइट पर जाना है, ब्रोकर की ऐप के थ्रू हमने उस पर लॉगिन करना है और किसी भी शेयर को हम परचेजिंग या सेलिंग का ऑर्डर जो है प्लेस कर सकते हैं। और उसके बाद जो है वो शेयर हमारा एक या दो दिन के अंदर अंदर जो है हमारे डीमेट अकाउंट में, हमारे होल्डिंग्स में आ जाता है। ये सब चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकल तरीके से समझाता हूँ। तो अब हम चलेंगे अपनी स्क्रीन पर और मैं आपको एक एक स्टेप करके बताता जाऊंगा, साथ ही साथ सिखाता भी जाऊंगा कि किस टाइप से जो है आप अपना पहला ट्रेड प्लेस कर सकते हैं और किसी भी शेयर को परचेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आ गए अपनी स्क्रीन पर और आज हम जो यूज़ करने वाले हैं ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, वो यूज़ करने वाले हैं अपस्टॉक्स का। ये हम अपने लैपटॉप से आज की वीडियो में हम ट्रेड करने वाले हैं और आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे हम अपस्टॉक्स के प्लेटफॉर्म को यूज़ करके अपना पहला ट्रेड जो है एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपनी वॉच लिस्ट बना रखी है जिसमें मैंने स्टॉक्स डाल रखे हैं, इंडेक्सेस डाल रखे हैं। तो ये मेरी वॉच लिस्ट है जो राइट साइड पर यहाँ पे आपको नज़र आ रही है। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ हमारे को अपस्टॉक्स का ये डिस्कवर वाला प्लेटफॉर्म हमारा खुल गया है।
यहाँ पे हम आईपीओज वगैरह जो भी आ रहे हैं उनके बारे में उनमें हम अप्लाई कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स में लगाना चाहें तो म्यूचुअल फंड्स में लगा सकते हैं। स्टॉक्स कुछ सर्च करना चाहें जो एक हफ्ते के हाई पर चल रहे हैं, एक महीने के हाई पर चल रहे हैं, 52 वीक्स हाई पर चल रहे हैं, ये सब देख सकते हैं। आज के टॉप गेनर्स देख सकते हैं। आलोक इंडस्ट्रीज़ है, जैसे कि राजेश एक्सपोर्ट्स है, एमएमटीसी है। अदरवाइज़ इसके अलावा हम ईटीएफ्स भी देख सकते हैं, फिर वो चाहे गोल्ड ईटीएफ हो, इंटरनेशनल ईटीएफ्स हो। सेक्टर वाइज भी हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। टॉप थ्री लूज़र जो हैं वो भी हमारे सामने नज़र आ गए हैं। स्मार्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो स्मार्ट इन्वेस्टिंग भी कर सकते हैं हम इसके थ्रू। तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पर देख सकते हैं। बट आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम पहला ट्रेड कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हम क्योंकि उनकी अपस्टॉक्स की वेबसाइट के थ्रू करने वाले हैं, तो अगर आप इसमें मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं अपस्टॉक्स में, अगर आपका अभी तक इस ब्रोकर के साथ डीमैट अकाउंट नहीं है तो सबसे पहले तो आपको इसके लिए आपको ट्रेड करने के लिए आपको अपना डीमैट अकाउंट चाहिए। और अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खोला तो जल्दी से नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको अपस्टॉक्स का लिंक मिलेगा, आप उस पर जाकर अपना डीमैट अकाउंट आज ही ओपन करवा सकते हैं। उसमें सिर्फ आपको कुछ बेसिक डिटेल्स डालनी है, आधार कार्ड, पैन कार्ड और अपना बैंक अकाउंट डालना है। और उसके बाद जो है एक से दो दिनों के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप अपना पहला ट्रेड जो है डाल सकते हैं। अब बात करें, ये हम वेब पोर्टल यूज़ करने वाले हैं, तो अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू भी अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो अपस्टॉक्स की मोबाइल एप्लीकेशन भी आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, उसके थ्रू भी आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और उसका लिंक अपस्टॉक्स की ऐप के थ्रू आप किस टाइप से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं उसका लिंक जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को भी एक बार ज़रूर चेकआउट करें, अपना पहला स्टॉक कैसे मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू ले सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा ना इंटरफेस में फ़र्क आता है, तो इसीलिए अगर आप वेब पोर्टल को यूज़ करके करते हैं तो आपको थोड़ा सा इंटरफेस में अलग फ़र्क आएगा और एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो उसमें आपको थोड़ा ज़्यादा ईजी भी हो सकता है। तो एक बार आप इस वाली वीडियो को भी ज़रूर देखना अगर आप अपस्टॉक्स की ऐप के थ्रू ट्रेड करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे हम अपना पहला शेयर डालें। तो सबसे पहले कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास 21 शेयर्स में होल्डिंग पड़ी है। ऑर्डर्स में देखें तो आज ही मैंने आईआरसीटीसी के शेयर्स परचेज करे हैं। अब मैं आपको एक नया ट्रेड डालकर दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले आपको यहाँ पर जाना है, सर्च मारना है कोई भी शेयर को, कोई भी शेयर सपोज कीजिए मैं जीटीएल इंफ्रा का इंफ्रा के शेयर्स परचेज करना चाहता हूँ। तो जैसे ही आप जीटीएल इंफ्रा पर डालेंगे, यहाँ पर आप जीटीएल इंफ्रा डालेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शंस आ जाएंगे, एक है एनएसई का और एक है बीएसई का। अब आप जिस पे चाहें उस पे परचेजिंग कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा N G T L infra B E, ये एन एस ई का कोड है और G T L infra T जो है ये बी एस ई वाला है। तो अब आप जिस पे चाहें उस पे परचेज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैं एन एस ई पर करता हूँ तो आपके सामने तीन ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। ये पहला है चार्ट का, ये है बाय वाला और ये है सेल वाला। आपको जब शेयर परचेज़ करना है तो आपको यहाँ पर बाय पर क्लिक करना है। बाय पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको न्यू ऑर्डर प्लेस करने के लिए पूछ रहा है तो साइड जो है बाय, क्योंकि हम बाय करना चाहते हैं। प्रोडक्ट टाइप हमारे को डिलीवरी करनी है, क्योंकि मैं इस शेयर को उठाकर अपने डीमैट अकाउंट में जैसे ही मेरे को परचेजिंग मिल जाए तो मैं इसको अपने डीमैट अकाउंट में होल्ड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं डिलीवरी देख सकता हूँ। इंट्राडे अगर आप आज ही खरीद कर और आज ही बेचना चाहते हैं तो आप इसे इंट्राडे वाली साइड पर जो है स्विच कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पर इंट्राडे के लिए वो शेयर जो है बाय हो जाएगा। सो मैं यहाँ डिलीवरी पर डालता हूँ। अब आप जितने शेयर चाहें उतने परचेज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर सौ शेयर्स डालता हूँ, तो अब आप देख सकते हैं कि मेरे से यहाँ पर मांग रहा है दो सौ तीस शेयर जो हैं आप परचेज़ कर सकते हैं, दो सौ तीस रुपये लगेंगे सॉरी। और इसमें अगर मैं लिमिट प्राइस डालना चाहूँ, जिस प्राइस पर मैं लिमिट, यानी कि जिस प्राइस पर मान लीजिए कि ये भी दो रुपये तीस पैसे चल रहा है और मैं यहाँ पर दो रुपये बीस पैसे लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से दो रुपये बीस पैसे का प्राइस भी डाल सकता हूँ। अगर आप ये दोनों स्विचेस को ऑफ रखेंगे तो ये आपका ऑर्डर जो है वो मार्केट रेट पर जाएगा, यानी कि दो रुपये तीस पैसे या जो भी मार्केट रेट चल रहा है वो उस रेट पर आपका ऑर्डर जो है एक्सचेंज के पास चला चला जाएगा। और ट्रिगर प्राइस का मतलब होता है, जैसा कि आप क्वेश्चन मार्क पर रख के समझ भी सकते हैं, जैसे ही आप क्वेश्चन मार्क पर क्लिक करेंगे ये आपको एक नई विंडो पर ले जाएगा और आपको ट्रिगर प्राइस जो है उसके बारे में पूरा सब कुछ जो है डिटेल में बता देगा। How to use trigger, trigger is off, trigger is on, ये सब चीज़ें जो हैं आप डिटेल में पढ़ना चाहें तो आप इस क्वेश्चन मार्क वाले बटन पर क्लिक करके डिटेल में पढ़ सकते हैं। और अगर प्राइस लगाना चाहें तो आप इस टाइप से इसको ऑन करके और ट्रिगर प्राइस भी अपना एंटर करके मार्केट में वो रेट जो है आप डाल सकते हैं, अपने एक्सचेंज के पास उस रेट पर अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। डे का मतलब होता है कि आपका ऑर्डर जो है अगर एग्जीक्यूट अभी नहीं होता या आपने लिमिट प्राइस लगाया तो अगर आपका ऑर्डर अभी एग्जीक्यूट नहीं होता तो वो पूरे दिन तक, जब तक ट्रेडिंग का दिन चल रहा है, यानी कि सुबह सवा नौ से लेकर साढ़े तीन तक जो भी इनका ट्रेडिंग आवर्स होते हैं उसमें अगर आप ऑर्डर डे पर लगा के छोड़ देते हैं तो आपका पूरे दिन के लिए वो ऑर्डर वैलिड रहता है। और आईओसी का मतलब होता है इंस्टेंट और इमीडिएट और कैंसिल, तो यानी कि अगर आपका ऑर्डर जैसे ही एक्सचेंज पर जाएगा या तो वो एग्जीक्यूट होके आपको मिल जाएगा या फिर वो कैंसिल हो जाएगा, पूरे दिन के लिए वो ऑर्डर आपका नहीं लगा रहेगा अगर आप आईओसी पर क्लिक करके अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं। सो मैं डे पर ही लगाकर छोड़ता हूँ। वैसे अगर आप पढ़ना चाहें इसके बारे में डिटेल में तो आप देख सकते हैं, जैसे ही आप डे पर क्लिक करेंगे ना उसके बारे में डिटेल जो है आपको थोड़ा सा नीचे वाली साइड पर आपको मिल जाएगी। और आईओसी पर पढ़ना चाहते हैं तो आईओसी पर क्लिक करके आप यहाँ पर उसके बारे में डिटेल्स जो है वो पढ़ सकते हैं।
सो, अब मैं यहाँ पर बाय पर क्लिक कर देता हूँ और जैसा कि आप देख सकते हैं कि बाय पर क्लिक करते ही मेरे को दो सौ शेयर लेने थे, मुझे सौ शेयर लेने थे तो दो सौ तीस रुपये मेरे वो लग रहे हैं। और टैक्सेस एंड चार्जेस में देखें तो पॉइंट सत्ताईस पैसे जो है मेरे वो लग रहे हैं टैक्सेस एंड चार्जेस। अब अगर आप टैक्सेस को डिटेल में पढ़ना चाहें तो आप क्वेश्चन मार्क पर क्लिक कर सकते हैं और इसमें आपको सारे टैक्सेस और चार्जेस की डिटेल्स मिल जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि तेईस पैसे, सत्ताईस पैसे में से तेईस पैसे तो मेरा एस टी टी लग रहा है, ट्रांजैक्शन चार्ज मेरा एक पैसे का और स्टैम्प ड्यूटी जो है तीस पैसे की और स्टैम्प ड्यूटी जो है तीन पैसे की लग रही है। तो मैं साइड पर क्लिक करके वापस से अपने ऑर्डर को कंप्लीट करना चाहता हूँ। तो जैसे ही अब मैं बाय पर क्लिक करूँगा, अब आप देख सकते हैं कि your order to buy hundred shares of G T L infra दो दो रुपये तीस पैसे has been sent to exchange. Done पर क्लिक करते हैं और अब आप देखेंगे कि ऑर्डर्स में मेरा, क्योंकि वो उस शेयर पे सर्किट लगा हुआ है तो इसलिए ये ऑर्डर मेरा अभी फ़िलहाल पेंडिंग में चला गया है। जैसे ही ये ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको नीचे हिस्ट्री में जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस ऑर्डर में मेरा ओपन लिखा हुआ है और इस ऑर्डर पे कंप्लीट लिखा हुआ है। तो कंप्लीट वाली साइड पर आपका जो ऑर्डर है जैसे ही वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, और ये लीजिए आपके सामने ही एग्जीक्यूट भी हो गया, यानी कि सौ शेयर्स मुझे जी टी एल इंफ्रा के दो रुपये तीस पैसे के हिसाब से मिल गए हैं। तो इस टाइप से आप अपना बाय ट्रेड जो है डाल सकते हैं, अपना पहला ट्रेड, पहला शेयर जो है आप इस टाइप से परचेज कर सकते हैं। अब अगर आप सेल करना चाहें तो मान लीजिए मैं आलोक इंडस्ट्री के शेयर को जो आज का टॉप गेनर्स में से दिखा रहा है, आप इसमें चार्ट देखना चाहें तो आपको चार्ट भी देखने को बड़े आराम से मिल जाएगा। अगर आप एनालिसिस करना चाहें, जैसे धीरे धीरे आपको एनालिसिस के बारे में पता चलेगा, टेक्निकल एनालिसिस की साइड जाएंगे तो आप इसमें और भी अच्छे तरीके से इसे समझ पाएंगे। तो चार्ट जो है अगर आप एनालाइज करना चाहें, कोई इंडिकेटर डालना चाहें, कुछ करना चाहें, तो वो आप यहाँ से भी चार्ट में ट्रेडिंग कर सकते हैं, चार्ट को देख सकते हैं, चार्ट को एनालाइज कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये एक मिनट की कैंडल बनी हुई है। खैर हम इसके ऊपर बाद में डिटेल में आएंगे इस सीरीज़ में। तो अगर हम सेल करना चाहें तो मान लीजिए मैं सेल पर क्लिक करता हूँ। अब आप देखेंगे कि ये सेल वाला जो ऑप्शन है ये हमारे को रेड में विजिबल होता है और ये बाय वाला ब्लू साइड में। तो हम सेल करना चाहते हैं सेम डिलीवरी वाला शेयर्स, मान लीजिए मैं एक शेयर ही सेल करना चाहता हूँ और डे वाला मैं रखता हूँ, मार्केट रेट पर मैं सेल करने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे ही मैं सेल पर क्लिक करूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि टैक्सेस एंड चार्जेस में तीन पैसे मेरा चार्ज लग रहा है। और order send, your order to sell one share of Alok industry thirty four rupees eighty five paise has been send to the exchange.
जैसे ही अब आप डन पर क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं कि आलोक इंडस्ट्री का जो सेलिंग वाला ऑर्डर था मेरा वो फेल हो गया है। ये फेल किस लिए हुआ इसके बारे में भी आपको यहीं पर डिटेल में, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएंगी। तो फेल का रीज़न आप देख सकते हैं कि जिस this stock is not available in your holdings. तो अगर वो शेयर, क्योंकि मैं डिलीवरी बेस पर काम कर रहा हूँ, तो अगर वो शेयर मेरे पोर्टफोलियो में होगा तभी वो शेयर हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं, अदरवाइज जो है इस टाइप से मेरा ऑर्डर फेल हो जाएगा। बाकी और यही अगर मेरे पोर्टफोलियो में वो शेयर पड़ा होता तो फिर वो यहाँ पर जैसे कि ये फेल वाला ऑप्शन की जगह वो यहाँ पर सेल में आके कंप्लीट हो जाता। जैसे आप देख सकते हैं कि हंड्रेड बाई हंड्रेड, तो यहाँ पर भी वो वन बाई वन हो जाता क्वांटिटी एट मार्केट, और यहाँ पर वो ऑर्डर जो है वो कंप्लीट हो जाता। और अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत रहती है, कोई कंफ्यूजन रहती है बाइंग ऑर्डर में या सेलिंग ऑर्डर में या किसी और तरीके से अगर आपको प्लेटफॉर्म यूज़ करने में कोई दिक्कत आ रही है, तो आप अपने क्वेश्चन, अपनी क्वेरीज जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में पूछ सकते हैं। मैं आपकी क्वेश्चन, आपकी क्वेरीज को ज़रूर सॉल्व करूंगा। पूरी कोशिश करूंगा कि आपके हर क्वेश्चन, हर क्वेरी को सॉल्व कर पाऊँ और आपको किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। इस सीरीज़ market shastra के नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट स्टेप को, नेक्स्ट कंसेप्ट को, इंडेक्सेस के बारे में समझने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, आपको उसके लिए सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और बेल आइकन को भी प्रेस करना है, ताकि जैसे ही इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड होती है तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज की सेशन में हम इतना रखते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मैं तुषार बुद्धिराजा आपसे लेता हूँ इजाज़त। Bye bye and take care.